नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपके लिए इसके कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर के आऊंगा, तो आज sansarsagarasya naykaha जो हमारा पाठ है उसके हम mcqs पढ़ेंगे। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म मैग्नेट ब्रेन्स ही है जो आप लोगों को देता है hundred percent free education. Hundred percent free education का मतलब होता है निःशुल्क शिक्षा, जहां पर कोई भी रुपया पैसा आपको नहीं देना होता। और मैग्नेट ब्रेन्स आपको देता है दो प्लेटफॉर्म, एक तो magnet brains hindi medium और magnet brains English medium. English medium पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है। और जिस प्लेटफॉर्म पर आप पढ़ रहे हैं वो है हिंदी मीडियम। यहां पर आपको कक्षा छठवीं से लेकर के बारहवीं तक के Delhi board, Bihar board, MP board, UP board, Rajasthan board सहित समस्त बोर्डों के आपको यहां पर सारे के सारे वीडियो बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिए जाते हैं। तो डर किस बात का, देर किस बात की, जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और आप सभी को मालूम है कि मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाते हैं। वो नोट्स जो आपकी परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर लाने में आपकी मदद करेंगे। तो जल्दी से जल्दी आप नोट्स की भी जानकारी ले सकते हैं। लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखेंगे, आज हमारी जो क्लास है उस पर हम लोग आगे बढ़ते हैं। कक्षा 8वीं संस्कृत sansarsagarasya naykaः अष्टमः पाठः multiple choice questions. ठीक है, तो तड़ागाह को अर्थ, पहला प्रश्न हमारा यहां दिया है, बहुविकल्पीय प्रश्न है। आप लोग ध्यान रखेंगे, ये प्रश्न आपके लिए है, आपको आंसर देना है कमेंट के माध्यम से। और ध्यान रखें कि कोई भी प्रश्न छूटना नहीं चाहिए, आपसे बनता है तो भी कमेंट देना है और नहीं बनता है तो भी देना है, क्योंकि एक बार गलत होगा दोबारा नहीं होगा। ठीक, ध्यान रखना। तडागाह को अर्थ, तडागाह शब्द का क्या अर्थ है? तालाब, नदियां, झील, सागर। देखिए जल्दी से बताइए तडागाह शब्द का क्या अर्थ है यहां पर। तो तडागाह शब्द का यहां अर्थ होगा तालाब, क्योंकि संसार का सागर यहां पर गजधर तालाब बनाते थे। ठीक, दूसरे प्रश्न पर चलेंगे। यह गज परिमाणम धारयति सः कः भवति। जो गज परिमाण को धारण करते थे वो करते हैं, वो उन्हें क्या कहते हैं? ठीक, गज परिमाण समझ लीजिए, मतलब तीन गज की यहाँ लोहे की एक छड़ी होती थी, तीन हाथ की, उसको वो लोग रखते थे और अपने पास लेकर के चलते थे। उनको हम क्या कहते थे? जग, जगधरा, गदाधरा, गजधरा या चक्रधरा। जल्दी से आप लोग बताइए, आंसर दीजिएगा और मैच करते जाएं। गजधरा, गजधर कहते थे उनको, जो गज परिमाण को धारण करने वाले होते थे। प्रश्न क्रमांक तीसरे पर चले। तीसरे नंबर का प्रश्न है, गजधराह के आसन। गजधर कहां थे? लोहकाराह, कुंभकाराह, स्वर्णकाराह या वास्तुकार? कौन थे? जल्दी से बताएं।
कौन थे गजधर? गजधर भाई साहब वास्तुकार थे। कौन थे? वास्तुकार। वास्तुकार थे। लोहकार मतलब लोहार, कुंभकार मतलब कुम्हार, स्वर्णकार मतलब सुनार, ठीक, सोने के आभूषण बनाने वाला स्वर्णकार, मिट्टी के बर्तन बनाने वाला कुंभकार और लोहे के सामग्री का निर्माण करने वाला लोहकार। वास्तुकार होता है जो घर आदि को बनाता है, ठीक है ना, वस्तु आदियों को बनाता है वो वास्तुकार है। जो लोगों की भावों को समझता है वो वास्तुकार है। प्रश्न क्रमांक चार पर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक चार हमारा क्या कहता है? जिज्ञासा को अर्था। जिज्ञासा मतलब जानने, अंदर से उठने वाले भाव, ठीक। जिज्ञासा शब्द का क्या अर्थ है? पढ़ने की इच्छा, जानने की इच्छा, खेलने की इच्छा, गाने की इच्छा। तो ध्यान रखना, जिज्ञासा क्या है? जानने की इच्छा, किसी चीज को जानने की इच्छा जिज्ञासा कहलाती है। जैसे मान के चलिए आपने कोई चीज देख ली, फिर लगता है यार वहां जाना चाहिए, यार उसको देखना है, अच्छा है, तो ये जानने की इच्छा वो जिज्ञासा कहलाती है। फिर इसके बाद प्रश्न क्रमांक पांच देखें। पांच में क्या दिया हुआ है? तडागाह एव के संति। तडागा ही कौन है? ठीक है ना, तडागा ही कौन है? संसार सागर रक्षकाः, संसार सागराः, संसार संसार भक्षका, संसार योद्धा, संसार के योद्धा हैं तालाब तालाब, या संसार के सागर है तालाब, या संसार के रक्षक हैं। तो संसार सागरा, संसार का सागर नायक है कौन? तालाब। प्रश्न क्रमांक छह पर चले। प्रश्न क्रमांक छह हमारा ध्यान से देखें, लिखा हुआ है खाली स्थान उभयतः वृक्षा संति। ठीक, खाली स्थान उभयता शब्द के साथ में क्या लगाना है? ग्रामस्य, ग्रामात, ग्रामम, ग्रामे। तो आपको मैं बता दूं कि यहां पर ये षष्ठी विभक्ति है, ये आपकी पंचमी विभक्ति है, ये द्वितीय विभक्ति है, ये सप्तमी विभक्ति है। ठीक, तो उभयता, अभिता, परिता, उभयता, सर्वता, हा, प्रति, योगे, ठीक, धिक, योगे द्वितीय, यानी कि योग में द्वितीय विभक्ति लगती है। तो आपका गा नंबर का आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन सा आंसर हो जाएगा? गा नंबर का आंसर आपका बिल्कुल और बिल्कुल सही हो जाएगा, ध्यान रखना। ठीक, अब आगे इसके आगे हम लोग बढ़ते हैं सिक्स नंबर प्रश्न के बाद सेवन नंबर पर। सेवन नंबर का प्रश्न क्या कहता है? मृगाह सहधावंती, मृगा के साथ दौड़ता है, मृगाह के साथ दौड़ता है। मृगेशु, मृगात, मृगेभ्यः, मृगैः, मृगा मृगैः सहधावंती। ठीक, पशु पशुओं के साथ दौड़ते हैं, हिरण हिरण के साथ दौड़ते हैं, तो यहाँ मृगाह मृगैः सहधावंती। ठीक है, समझ में आ गया। आगे देखें, इति प्लस अस्मिन, इति प्लस अस्मिन शब्द में कौन सी संधि है? तो इति प्लस अस्मिन यण संधि है, इत्यस्मिन, इत्यस्मिन, इत्यास्मिन, इति अस्मिन। तो इसमें तो भैया पहला नंबर ही होगा यण संधि, वो देख लीजिए कैसे, इति प्लस अस्मिन।
ये दिया हुआ है, आप ई में से वो ई त और छोटी ई को बाहर कर लेंगे, अस्मिन शब्द आ जाएगा। ठीक है, ये आ गया। फिर इस ई के स्थान पर या हो जाएगा, ये तो और अस्मिन हो जाएगा। इसको जोड़ेंगे तो ये बनेगा इत्यस्मिन, बन जाएगा इत्यस्मिन। समझ में आ गया? यहां पर भी आपका पहला नंबर का आंसर बिल्कुल राइट होगा। आगे बढ़ूं, चलिए नौवें नंबर का प्रश्न है। नौवें नंबर के प्रश्न में देखते हैं हम अशेषे को अर्थ। अशेषे शब्द का अर्थ क्या है? शेष, संपूर्ण, आधे, कुछ। जल्दी से बताइए। अब आपको बताना है ये आंसर और मैच करिएगा, ध्यान रखें। संपूर्ण, अशेषे का मतलब संपूर्ण पृथ्वी पर जितने तालाब बने हैं, ठीक, इनको किसी ने बनाया लेकिन कोई आज तक इनके नाम नहीं जानता। प्रश्न क्रमांक दस देखें, तडागाह शून्यात न प्रकटीभूता, प्रश्न निर्माण, इसका प्रश्न निर्माण करना, क्वेश्चन बनाना है आंसर की जगह, ठीक। तो इसमें क्या है, तालाब शून्यात माने शून्य, ना माने नहीं, प्रकटीभूता शून्य से प्रकट, अपने आप से प्रकट नहीं हुए, पृथ्वी से नहीं हुए, इनको निर्माण किया गया है। तो शून्यात की जगह जहां पंचमी विभक्ति लगी हो वही लगा देना, कस्मात, काभ्याम, कस्याह, केभ्य। बताइए किसमें पंचमी विभक्ति, मैच करो, शून्यात कस्मात, शून्यात कस्मात, कहीं इसकी तर्ज बन रही है और जो तर्ज बन रही हो तो बस उसी को लगा देना। कस्मात, पंचमी विभक्ति कहा कम के कस्मई कस्मात बनेगा। हाँ चले प्रश्न क्रमांक दस के बाद ग्यारह नंबर पर चलते हैं। लिखा है इमे एव तड़ागा, खाली स्थान संसार सागर इति, यह ही तालाब क्या है संसार के, अत्र संसार सागर इति, यानी संसार सागर कहते हैं, अत्र कुत्र यत्र एतेषु कोपि न। बताइए यहां पर तालाबों को क्या कहा जाता है? बोले संसार का सागर कहा जाता है। यह ही तालाब अत्र यहां संसार सागर है। आगे देखें प्रश्न क्रमांक 11 के बाद चलते हैं और 12 नंबर पर। 12 नंबर का प्रश्न कहता है परम विगतेषु द्विशत वर्षेषु नूतन पद्धत्या समाजेन यत् किंचित। परंतु विगत माने बीते हुए द्विशत वर्ष, 200 साल से, 200 वर्षों में नूतन माने नई पद्धतियों से समाजेन माने समाज के द्वारा यत् किंचित कुछ भी नहीं, यह जानने की इच्छा नहीं की गई। पठितुम पठि पठति पठता पठितम, क्या बताइए। परंतु ये 200 वर्षों से पढ़ते पढ़ते हो गया आधुनिक युग से पठितम, लेकिन समाज ने ये जानने की इच्छा नहीं की कि ये तालाब आए कहाँ से हैं, इसका रहस्य क्या है, इनका इतिहास क्या है, किसी ने जानने की इच्छा नहीं की। देखिए 13 नंबर के प्रश्न पर चलते हैं।
एतेषाम आयोजनस्य नेपथ्ये निर्मापयितॄणाम एकेकम निर्मातॄणाम च दशकम खाली स्थान। एतेषाम आयोजन, इन आयोजनों के लिए, इस आयोजन के लिए पीछे से नेपथ्य से आवाज आती है कि निर्मातृणाम एक एकम एक एक और निर्मातृणाम च दशकम और दस दस वर्षों से, ठीक है ना, एक से लेकर के दस और दस से लेकर के हजार वर्षों तक गए। अस्ति थे स्तः संति, तो क्या हो जाएगा? तो यहां पर भी आपका आसीत थे, भूत में चला जाएगा, भूतकाल की बात चल रही है। फिर देखें यहां चौदह नंबर का प्रश्न दिया हुआ है, अशेषे ही देशे निर्मीयन्ते इसम निर्मातारोपि अशेषे देशे निवसन्ति इसम। तो यहाँ तडागा आएगा कि नदी आएगा, समुद्र आएगा, एक एतेषु कोपी ना। देखिए ये भी जितने भी यहाँ ये खाली स्थान दे रहे हैं, मैंने जो खाली स्थान दिए हैं ये आपकी पंक्तियों पर आधारित हैं। किससे आधारित हैं? ये पंक्तियों पर आधारित हैं और पंक्तियों के आधार पर ही यहाँ आंसर देने की आपको कोशिश करना है, क्योंकि आपके पाठ में ही ये दिए हुए हैं। अब यहाँ तडागा नदी समुद्र एतेषु कोपी ना, क्या हो जाएगा? तो यहाँ तडागा आ जाएगा, अशेषे ही देशे तडागा निर्मीयन्ते इसमें, ठीक। बोले अशेषे, अभी बताया था, संपूर्ण देश में ही तालाबों को क्या है, निर्माण किया गया है। निर्माता रोपी अशेषे देशे निवसन्ति और निर्माणकर्ता इस देशों में हर जगह क्या है, निवास करते थे। ये पंद्रह नंबर का प्रश्न है। पंद्रह नंबर के प्रश्न को देखिएगा, इसमें क्या दिया है, राजस्थानस्य केषुचित भागेषु शब्दो यम प्रचलति। राजस्थानस्य केषुचित भागेषु, राजस्थान के किसी भाग में शब्दोयम, यह शब्द क्या है, प्रचलित है। कौन सा? अद्यापि कदापि अस्ति एतेषु कोपि न, अद्यापि आज भी, आज भी राजस्थान के किसी भाग में यह शब्द क्या है, प्रचलित है। कौन सा शब्द? गजधरा। क्या? गजधरा। गजधर शब्द है जो आज भी राजस्थान के, अद्यापि माने आज भी, आज भी प्रचलित है वो शब्द, गजधर शब्द, ठीक है ना। वो सम्मान के साथ क्या है, सूचित किया जाता है, बोला जाता है। आगे देखें, गजधराह वास्तुकारा। गजधर कौन है? वास्तुकार है। आसन अस्ति स्तः संति, गजधराह वास्तुकाराह संति, गजधराह, ठीक है ना, गजधराह वास्तुकाराह आसन थे भूतकाल में, आज नहीं है, ठीक है ना, इसलिए संति नहीं आएगा। आसन मतलब थे। इसके बाद आगे प्रश्न क्रमांक सत्रह पर नगर नियोजनात्, मतलब नगर के नियोजन में, मतलब बनाने में, लघु निर्माण पर्यंतम, छोटे से छोटे कार्य का क्या करना, बनाने में, सर्वाणी कार्याणि, सभी कार्यों में, एतेषु एव आधुतानि, और यही क्या रहते थे, आगे रहते थे, यही करते थे। इसमें आसन आसीत एतेषु क्या हो जाएगा लास्ट में, आधुतानि आसन, आदतानी आसन, ये भी क्या है, भूतकाल में जाएगा। फिर सत्रह नंबर के प्रश्न पर चले। सत्रह नंबर का प्रश्न, अठारह नंबर का, सॉरी, ये कहता है गजधराह के आसन, गजधर कौन थे? वास्तुकाराः, चित्रकाराः, पत्रकाराः, एतेषु कोपि न। गजधर कौन थे? तो गजधर वास्तव में कौन थे? वास्तुकाराः, वास्तुकार थे। प्रश्न क्रमांक 18 के बाद आगे बढ़ेंगे और 19 पर चलेंगे। 19 नंबर का प्रश्न हमारा क्या कहता है कि सम्माननीय, कौन सम्माननीय है? गजधरेभ्यः, बलधरेभ्यः, शक्तिधरेभ्यः, एतेषु कोपि न। ठीक, गजधरेभ्यः ये शब्द जो है किसके लिए है? सम्माननीय। कौन सम्माननीय थे? गजधर सम्माननीय थे। 20 नंबर का प्रश्न, 20 नंबर का प्रश्न हमारा क्या कहता है? गज परिमाणम कः धारयति। गज परिमाणम, गज परिमाण का मतलब होता है किस, क्या? वह तीन गज की छड़ी को लेकर के, तीन हाथ की छड़ी को लेकर के गजधर परिमाणम के धारयति। गजधरा, शिल्पकारा, चित्रकारा, पत्रकारा। कौन करते थे? गजधर लिए रहते थे, वही धारण करते थे, इसीलिए धारयति। ठीक है, फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर, 21 नंबर के प्रश्न पर। ये क्या कहता है 21 नंबर का प्रश्न, ध्यान से देखें, इसमें लिखा है कस्य राज्यस्य भागेषु गजधराः शब्दाः प्रयुज्यते। किस राज्य के भाग में गजधर शब्द आज भी प्रयोग में लाया जाता है? किस राज्य का बताएंगे क्या? किस राज्य का शब्द आ, किस राज्य के भाग में आज भी गजधर शब्द प्रयोग किया जाता है? करे, करेलस, कर्नाटकस, उत्तर प्रदेशस या राजस्थानस? तो राजस्थान के किसी भाग में आज भी इस शब्द को बहुत सम्मान के साथ प्रयोग में लाया जाता है। चलिए आगे देखें, प्रश्न क्रमांक 21 के बाद आगे बढ़ते हैं 22 नंबर पर। क्या कहता है? कार्य समाप्तौ वेतनानि, कार्य समाप्तौ वेतनानि अतिरिच्यम गजधरेभ्यः। कार्य समाप्तौ वेतनानि अतिरिच्यम गजधरेभ्यः किम प्रदीयते स्म? कार्य की समाप्ति पर वेतन आदि के अतिरिक्त, वेतन आदि के अतिरिक्त गजधरेभ्यः, गजधरों के लिए क्या प्रदीयते इसमें क्या दिया जाता था? तो सम्मानम अपि, निरादरम अपि, स्नेहम अपि, एतेषु कोपि न। तो उनको वेतन तो प्रिय नहीं था, देखिए उनको वो सम्मान के प्रिय थे, इसलिए गजधरों को पहले क्या दिया जाता था? सम्मान दिया जाता था, बाद में उनको वेतन दिया जाता था। 22 नंबर के प्रश्न के बाद आगे बढ़ते हैं और चलते हैं हम 23 नंबर के प्रश्न पर। 23 नंबर का प्रश्न हमारा क्या कहता है? सुंदर शब्द अस्ति, सुंदर शब्द है।
सुंदर शब्द क्या है? देखिए, गजधराः, चित्रकराः, पत्रकाराः, एतेषु कोपि न। कौन सा है सुंदर शब्द? बताएंगे क्या सुंदर शब्द है? तो गजधर, गजधर बहुत सुंदर शब्द है। और देखिए प्रश्न क्रमांक 24, प्रश्न क्रमांक 24 हमारा क्या कहता है? लिखा है कस्य दायित्वम गजधराः निभा लयन्ति स्म। किस दायित्व को गजधर निभाते थे? कौन सा दायित्व था जो गजधर क्या कर देते थे? निभाते थे, और बहुत ईमानदारी के बाद, ईमानदारी के साथ निभाते थे। गजधर उस अपनी ईमानदारी के साथ उसको निभाते थे। तो नगर प्रबंधनस्य, सुरक्षा प्रबंधनस्य, शासन प्रबंधनस्य एतेषु कोपि न। देखिए, जब आपने देखा है कि गजधर जो आदमी थे, गजधर जो लोग थे, गजधर क्या करते थे? अपने नगर प्रबंधन में छोटे से छोटे और बड़े से बड़े कार्य को करने में आगे बढ़ते थे। और चाहे वो छोटा सा लघु निर्माण हो या कोई भी प्रबंधन का कार्य हो, तो वह छोटे से छोटे कार्य को करने के लिए आगे बढ़ते थे। इसी के, इसी के वजह से वो क्या होते थे? इसी के वजह से वह अपने कार्य को करने में सक्षम हो जाते थे। इसीलिए तो प्रबंधन कहते हैं किसी कार्य की विशेष आवश्यकताएं और बहुत सारे कार्य को साधना, चाहे छोटा सा कार्य हो, चाहे किसी की परेशानी हो, किसी के यहाँ विवाह का कार्य है, किसी के यहाँ जैसे गमी हो जाने का कार्य, मतलब छोटे से वो घर बनाने का काम हो, चाहे छोटी सी कुटिया बनाने का काम हो, तो छोटे से छोटे कार्य को करने के लिए क्या करते थे वो? वह तत्पर रहते थे। इसीलिए वह सारे काम को निभाने वाले क्या होते थे? नगर के प्रबंधन, प्रबंधन समिति, ठीक, नगर की सुरक्षा प्रबंधन, सुरक्षा भी करते थे। नगर प्रबंधन केवल नगर की प्रबंधन रक्षा करते थे, लेकिन वो सुरक्षा प्रबंधन से थे, सुरक्षा करते थे उनकी, ठीक। ध्यान रखना, शासन प्रबंधन भी तो कहलाता है, वो भी तो शासन करते थे। तो ऐसे तो अगर दे सटीकता देखें तो सुरक्षा प्रबंधन पर, और बाकी अगर देखें तो ये सब छोटे छोटे रूप में ये सब उसमें आ जाते हैं आगे। लेकिन परीक्षा हमारे इसमें पाठ में जो आया है वो सुरक्षा प्रबंधन आया है, तो इसी को हम लोग लिख चलेंगे। और 24 नंबर के बाद 25 नंबर पर चलते हैं। 25 नंबर में क्या दिया है? वाढम। वाढ़म शब्द से का अर्थ, वाढ़ शब्द का अर्थ क्या है? बाढ़म शब्द का अर्थ है बहुत अच्छा, बहुत बुरा, बहुत गंदा, या इनमें से कोई नहीं। बाढ़म शब्द का अर्थ होता है बहुत अच्छा, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर भाव, ठीक, लोगों का गजधर के प्रति होता था, गजधरों का समाज के प्रति होता था, बहुत सुंदर भाव होता था। चलिए, आज की क्लास हमारी यहीं पर समाप्त होती है। और आपने ये जो multiple choice question किए हैं, ये 25 क्वेश्चन थे, और 25 क्वेश्चन में से जो भी प्रश्न आपसे नहीं बन रहा है, आप मुझे कमेंट के माध्यम से जरूर दीजिएगा। जिस प्रश्न में आपको डाउट लग रहा है कि ये प्रश्न आपसे नहीं जा रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। शाम के समय मैं बैठता हूं तो उसके सारे जवाब आप लोगों को प्राप्त जरूर होंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्योंकि कमेंट के माध्यम से आपके आंसर देना हमारा काम होता है। आप जब तक देंगे नहीं तो आंसर कैसे मिलेगा, इस बात को ध्यान रखना है आपको, ठीक। और बाकी आप सभी को मालूम है कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म मैग्नेट ब्रेन्स ही है जो आपको 100% फ्री एजुकेशन देने का काम कर रहा है। कहीं पर भी आप ध्यान रखना, पूरे यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए, मैग्नेट ब्रेन्स आपको क्वालिटी कंटेंट के साथ दो प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड कराता है, एक मैग्नेट ब्रेन्स इंग्लिश मीडियम और magnet brains Hindi medium. English medium पर केजी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण पाठ्यक्रम प्राप्त कराता है आपको बिल्कुल फ्री। तो आपके घर में अगर छोटे बड़े भाई बहन हैं, आप उनको भी शेयर कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं। आपके रिश्तेदारी में सगे संबंधी भाई बहन कोई भी है, X Y Z English medium से तो उनको इंग्लिश मीडियम पर दे सकते हैं। और हिंदी मीडियम कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के Delhi board, Bihar board, MP board, UP board, Rajasthan board से है समस्त बोर्डों का पाठ्यक्रम आपको बिल्कुल और बिल्कुल फ्री दिया जाता है। तो फिर डर किस बात का है, देर किस बात की है, सबको आप जल्दी से सूचित कर दीजिए। और आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि नए वीडियो की अपडेट चाहिए ना, हाँ नए वीडियो की अपडेट और डेली अपडेट चाहिए तो आपको बेल आइकन दबाना ही होगा। वीडियो को लाइक करते हुए आप लोग आगे बढ़ेंगे। मैं बहुत जल्द आपके लिए दूसरी क्लास लेकर के आऊँगा, लेकिन एक बात ध्यान रखना कि आपको जब क्लास मिल रही है तो कंटेंट भी आपके पास होना चाहिए। तो मैग्नेट ब्रेन्स बहुत सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में कक्षा छठवीं से लेकर के बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी प्रोवाइड कराता है। तो नोट्स की जानकारी भी आपको ले लेना है, कहाँ से लेंगे वो मैं आपको बता रहा हूँ। लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जाइएगा, पहुंच गए तो देखिए ई नोट्स और ई बुक्स ऐसे दो आइकन आपको मिलेंगे, तो उसकी संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। बिल्कुल भी आपको परेशान नहीं होना, वहां से सारी जानकारी मिल जाएगी। और जैसे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा है और आप व्हाट्सएप, यदि अगर सोशल मीडिया से अन्यत्र जगह से भी जुड़ना चाहते हैं मैग्नेट ब्रेन से, तो आप सभी जगह से जुड़ सकते हैं। यूट्यूब पर तो आप देख ही रहे हैं, ठीक। बहुत जल्द मिलेंगे अगली क्लास के साथ, जब तक के लिए जय तु संस्कृतम, जय तु भारतम।